मुझे नहीं लगता कि लड़ाई भी दे पा रहे हैं। तो नुकसान तो हर जगह दिख रहा है भाजपा को, क्योंकि अब नीतीश नहीं है बड़ा हिस्सा काट के खा जाने के लिए। तो ऐसी स्थिति में भाजपा ये कैसे दोनों को एक साथ तौल पाएगी? और ये बताएंगे कि भाजपा ने हमारे साथ धोखा किया, चिराग पासवान को लाने के लिए हमें बाहर कर दिया, कैसे वो कोऑर्डिनेशन हो पाएगा? चिराग पासवान जितनी सीटें मांग रहे हैं वो देने में भाजपा को बिल्कुल ऐतराज़ नहीं हो सकता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप और ये गेम बड़ा है जहां Bihar की सियासत की खबरों पर चर्चा होती है, पर्दे के पीछे की कहानी बताई जाती है। Bihar में आपको सामने दिख रहा है चिराग पासवान का गठबंधन भाजपा से हो चुका है। खबरें भी लगातार आ रही हैं, भाजपा ने मुहर लगाई है और कुछ देर में चिराग पासवान भी पटना आ जाएंगे तो आधिकारिक मुहर लग जाएगी। लेकिन हमारे पास वो खबर है कि चिराग अगर आएंगे तो उसके पीछे की कहानी क्या होगी, चिराग के आने के बाद रिएक्शन क्या होगा, भारतीय जनता पार्टी वाली एनडीए गठबंधन में क्या कुछ घटने वाला है, क्या बदलाव होने वाला है, इसी पर चर्चा करेंगे। गेम बड़ा में डॉक्टर साहब पीछे की खबरों को बताते हैं आखिर उसके पीछे क्या चल रहा है। चिराग की तो वापसी सभी लोगों ने करा दी, आपने तो पहले ही कहा था कि वापसी हो रही है। चिराग की वापसी के साथ बदलाव क्या देखने को मिलेगा?
देखिए, हम चर्चा बिल्कुल करेंगे कि चिराग पासवान के आने के बाद उनको क्या मिलेगा, किन शर्तों पर डिस्कशन हुआ है, ये सब करेंगे। पंचनामा में मैं सब कुछ बताऊंगा आपको, लेकिन उससे पहले आप ये जान लीजिए कि चिराग पासवान के इस तरफ आने पर जब मुहर लग गया, नित्यानंद राय ने खुद कह दिया, नित्यानंद क्या कहेंगे हमें तो पता था, लेकिन फिर भी चलिए ऑफिशियली नेता कोई बोल देता है तो हमारे हमसे ज़्यादा उस बात का वैल्यू बढ़ जाता है दर्शकों की नज़र में। चलिए, नित्यानंद राय ने कह दिया, कल प्रदेश अध्यक्ष ने कह दिया था, राजू तिवारी ने हमसे बात करते समय कहा भी कि मुझे कोई जानकारी नहीं इसको लेकर है, लेकिन पर्दे के पीछे जब मैंने कानाफूसी जो हो रही थी उसको सुनने की कोशिश की, मुझे समझ में आया कि चिराग पासवान अंतिम मीटिंग जो कहा वो उनकी चल रही है, सब कुछ तय हो चुका है। लेकिन फिर भी मैं ये कंफ्यूजन यहाँ पे सोच रहा हूँ, ठीक है भाजपा के पास Bihar में नेतृत्व करता नहीं है, भाजपा चिराग को सीएमओ बना सकती है, प्रोजेक्ट करके आगे बढ़ सकती है, क्योंकि देखिए भाजपा कैसे चिराग पासवान को लेकर एक एक्सेप्टेंस हो गया है Bihar में, दलितों में, सवर्णों में, सभी में, और वो हर चुनाव में नजर आ जाता है। जब पब्लिक रिएक्शन होने लगता है तो जनता चिराग के फेवर में बोलने लगती है। उसके अलावा सीटों का समझौता भी बहुत मुश्किल भाजपा के लिए नहीं है। चिराग पासवान जितनी सीटें मांग रहे हैं वो देने में भाजपा को बिल्कुल ऐतराज़ नहीं हो सकता है, क्योंकि अब नीतीश नहीं है बड़ा हिस्सा काट के खा जाने के लिए, और भाजपा के पास अभी सहयोगी की भी आवश्यकता है। तो ये सारा समीकरण जब आप जोड़ते हैं तो आपको समझ में आ जाता है कि कहीं ना कहीं और पॉसिबिलिटीज़ हैं। चिराग पासवान इसके अलावा केंद्र में मंत्री भी बन सकते हैं, उसकी भी कहीं ना कहीं जो उसका भी जोड़ घटाव है जो चल रहा है। लेकिन सबसे बड़ी शर्त पशुपति पारस को बाहर करना कैसे संभव है?
क्या होगा, बड़ा सवाल।
पशुपति पारस ने भी कह दिया था कि चिराग आएंगे तो हम नहीं रहेंगे।
हम नहीं रहेंगे।
तो ऐसी स्थिति में भाजपा ये कैसे दोनों को एक साथ तौल पाएगी? संभव नहीं लग रहा है। देखिए, निश्चित तौर पर जो पशुपति पारस ने किया है चिराग पासवान के साथ, चिराग पासवान और उनकी पार्टी और उनके परिवार के लोग ये मानते हैं कि पशुपति पारस गलत हैं, उन्होंने गलत किया है और इसकी सजा उन्हें मिलनी चाहिए।
जी।
लेकिन सजा की जगह पर आपने देखा कि भाजपा ने रिवॉर्ड किया, लेकिन आप जरा उसके डिटेल में घुसिए, भाजपा ने रिवॉर्ड किया था तो कैसे किया था?
हम्म। हम्म।
नीतीश कुमार के कहने पर।
नीतीश कुमार ने कहा कि चिराग को बाहर कर दीजिए,
बाहर कीजिए और इनको मंत्री बनाइए।
पशुपति पर
कहा भी गया, ये चर्चा हुई कि जदयू कोटे से बन रहे हैं, इनको बनाइए मंत्री, और ये एक एमएलसी भी देने की बात चल रही थी, आपने सुना था।
जद
लेकिन जब ये सब कुछ हो गया तो भाजपा अब समझ गई है कि कहीं ना कहीं नीतीश कुमार का चैप्टर क्लोज हो चुका है।
हम्म।
अब नीतीश कुमार की वापसी भी होती है तो इस शर्तों पर तो नहीं होगी जैसी शर्तें थीं।
जी।
अब नीतीश को बैकफुट पर रहना ही होगा।
हम्म।
लेकिन अगर ये सारा जोड़ घटाव आप इस तरफ लेकर आते हैं चिराग की तरफ, तो आपको समझ में आता है कि चिराग पासवान मुलाकात करने से भाजपा के नेताओं से हड़क रहे थे, कोई फाइनल डिसीजन करने से पहले हड़क रहे थे, ये सब।
हम्म।
लेकिन उन्होंने संभावना छोड़ी थी, उन्होंने दोनों सीटों पर प्रत्याशी नहीं उतार कर संभावना छोड़ी थी कि चलिए भाई भाजपा भी समझ जाए।
जी। जी जी।
तो भाजपा को इससे बड़ा मैसेज क्या चाहिए था?
तो कुछ दिन पहले ही चिराग पासवान ने जिक्र किया था कि वहाँ जदयू के प्रत्याशी रहते तो हम उतार देते, मतलब वो भी संदेश था।
बिल्कुल बिल्कुल ये संदेश ही है, ये संदेश है कि अगर मेरी लड़ाई आज भी आपसे नहीं है, लेकिन आपकी वजह से मुझे नुकसान हो रहा है, मैं कई सीटों पर प्रत्याशी उतार सकता था। और निश्चित तौर पर आप बताइए कि जब फर्स्ट बार हम गए वहाँ मोकामा, हमने क्या सुना दर्शकों से?
हम्म।
चिराग पासवान, हाँ चिराग को भाजपा के साथ होने, और चिराग अपने प्रत्याशी उतारे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा यहाँ पे लड़ाई।
चिराग पासवान भाजपा के साथ हो जाएंगे। हम्म।
लेकिन क्या किया भाजपा ने, ढा क्या बोलते हैं उसको, उठाकर जदयू के एक प्रत्याशी को अंतिम समय में लाया।
जदयू के।
वो लड़ाई में नहीं है बेचारा।
हम्म।
मोकामा में अगर कोई भ्रम में है कि जीत रहे हैं ये वो रहे, हमें, मैं गलत हो सकता हूँ, लेकिन मेरा जो इनपुट आ रहा है मोकामा से, जो मैं समझ कर आया हूँ, पहले ही मैं पहुंचा था वहाँ, मुझे नहीं लगता कि लड़ाई भी दे पा रहे हैं, बिल्कुल नहीं मान रही है।
हम्म। मोकामा की जनता नेता नहीं मानती।
उनकी पत्नी चुनाव वहां से लड़ रही हैं, वो कल तक ललन सिंह के साथ घूम रहे थे, कैसे? और ललन सिंह के साथ घूम रहे थे तो अनंत सिंह के थोड़े घूम रहे थे, वो उनके राइट हैंड लेफ्ट हैंड बन के घूम रहे थे, तो कैसे जनता उनको भरोसा कर देगी?
हम्म।
जब जब उन्हीं को देना है तो उससे बढ़िया, मैंने कहने का मतलब कि मीडिएटर क्यों जनता चुनेगी, डायरेक्ट नहीं नेता चुनेगी, सीधे अनंत सिंह को वोट देगी।
जी।
और अब तो ललन सिंह भी वहां उनके साथ हैं। तो ये सब कुछ देखते हुए ये समझ में आ रहा है कि Bihar में चिराग पासवान के आने वाले भविष्य की संभावनाएं बहुत अच्छी हैं।
जी।
उन संभावनाओं को देखते हुए Bihar में भाजपा भी चिराग पासवान को ही चाहती है कि वो पहले आ जाएं इधर।
जी, आगे
चिराग आ जाते हैं तो शुद्धता भाजपा को 10 से 12 प्रतिशत वोट बैंक का फायदा होता है।
फायदा होगा।
इसके अलावा एक सहयोगी अगर आ जाते हैं चिराग पासवान जैसे, तो भाजपा फिर ये नहीं भाजपा को कहा जाएगा कि अरे भाजपा का तो भाजपा तो अछूत हो गई है, भाजपा का कोई सहयोगी नहीं है गठबंधन में कर।
जी। जी, मजबूत है।
लेकिन जो पांच सांसद हैं पशुपति पारस के, इन पांच सांसदों में सब लगभग कैसे उसको समझाएं, सवर्ण जाति से आते हैं।
पशुपति पारस जी।
और अगर आप उसमें देखें तो आ, ये क्या नाम इनका महबूब अली कैसर और चाचा, ये दो लोग हैं जो अन्य जात अन्य जातियों से प्रिंस राज, हाँ प्रिंस राज।
हम्म। प्रिंस राज।
और ये लेकिन आप अगर देखते हैं तो आपको समझ में आता है कि चंदन सिंह हैं, बीना देवी हैं, इन लोगों का टिकट अगर कट जाता है या इन लोगों को गठबंधन से बाहर किया जाता है तो क्या होगा?
वीणा देवी जी। दिक्कत होगी, भाजपा को नुकसान होगा।
भाजपा को नुकसान होगा। महबूब अली कैसर भी सवर्ण समाज से आते हैं, वो भी मुसलमानों में ऊपर कास्ट होता है उससे आते हैं, तो नुकसान तो हर जगह दिख रहा है भाजपा को।
हम्म।
और पशुपति पारस को बाहर करके भाजपा एक नया अपना दुश्मन पैदा कर लेगी, उन सीटों पर उन्हें फिर मेहनत करना पड़ेगा।
जी।
और ये सारे लोग जब जाएंगे अपने क्षेत्र में तो उन विधानसभाओं को भी इंटरफेयर करेंगे और ये बताएंगे कि भाजपा ने हमारे साथ धोखा किया, चिराग पासवान को लाने के लिए हमें बाहर कर दिया।
इंटरफेयर करेंगे जी।
तो बहुत मुश्किल है, इतना आसान नहीं होगा चिराग पासवान को सीधे एनडीए में एंटर करा लेना और पशुपति पारस को भी रोक लेना।
जी। जी।
चिराग भी चाहेंगे कि पशुपति पारस हो, बाहर हो, और पशुपति तो चाहेंगे नहीं कि चिराग यहाँ आ जाए।
हम्म। जी।
तो भाजपा को बीच का रास्ता निकालना पड़ेगा, दोनों पार्टियों को कैसे सुलह करा पाती है भाजपा, मुझे देखना बड़ा इंटरेस्ट है इस चीज़ को।
हम्म।
मैं शुरू से आपसे कह रहा हूँ कि मुझे बड़ा मज़ा आएगा जब एक तरफ अमित शाह बैठे हुए होंगे, एक तरफ चिराग बैठे होंगे, एक तरफ चाचा बैठे होंगे, तो कैसे वो कोऑर्डिनेशन हो पाएगा।
जी। जी।
लेकिन फिलहाल इतना जान लीजिए कि भाजपा को इन सांसदों का नुकसान तो होता दिख रहा है मुझे।
जी। तो कहीं ना कहीं चिराग पासवान की जब एनडीए में वापसी होगी तो चाचा पशुपति पारस को भी अच्छा नहीं लगेगा और हो सकता है भारतीय जनता पार्टी के दबाव में चिराग पारस एक ही गठबंधन में रहें, दोनों के दल अलग-अलग है तो अपने अपने हिसाब से काम करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं दोनों के बीच जो मतभेद है उसका असर एनडीए गठबंधन में पड़ता हुआ दिखाई तो जरूर देगा।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one.